ये तस्वीरे हैं आजाद हिंदुस्तान में रहने वाले मुस्लिम समाच की जो आबादी के एद्बार से मुल्क का सबसे बड़ा अल्प सेंखेक समुदाय है सांजी संस्कृति वाले इस देश में मुसल्मानों की अपनी खास एतिहासिक और संस्कृतिक विरासत रही है आजादी की लड़ाई के दोरान लजाने कितने मुसल्मान नौजवानों ने अपनी जान की खुर्बानिय दी और कितने आली मैसे हुए हैं जिने फासी पर चड़ा दिया गया 1857 में आजादी की पहली कुरांती के बाद बहादूर्शा जफर की अगवाई में ब्रेटिश उपनिवेशवात के पहले विरोध ने अंग्रेजी हुकूमत की जणे हिला दी थी इतिहास के पन्ने इस बात के गवाँ है मुसल्मान भारत में 1857 से लेकर गी जो रास्तिय संग्राम है उनमें मुसल्मानों की बड़ी भूमी क्या है दिल्ली का बादशा होने के नाते सिपाहियों ने विद्रोह के बाद जिसे जिसके पास कुछ नहीं था पालंग पर भी उसका अधिकार नहीं था जिसे प्रतीक रूप में चुना विद्रोह के सिंबल के रूप में चुना वो दिल्ली का मुगल बादशा बहादुर शाह था जहासी की रानी या नाना साहब नहीं थे जो हिंदू ताक्तों का प्रत्यू करते थे क्योंकि बहादुर्शा खेंद्री ये ताक्तों का प्तेहित्तु करता था। उसके पुरकों ने कभी पूरे भारत पर राज किया था। इसलिए रास्त्री एकता को उसने शिट करने के लिए सिपाहियों ने उसे अपना नेता बनने के लिए लगभग मजबूर किया। सन 1947 में हिंदुस्तान को आजादी तो मिली पर इसके लिए एक भारी कीमत चुकानी पड़ी और चंद लोगों के फायदे के लिए इस मुल्क के दो टुकड़े कर दिये गए। इसकी बुनियाद सन 1925 में राष्टिय सोयम सेवक संग तथा हिंदू विचारधारा के मुखिया वीर सावरकर ने रखी थी और उसके बाद मुस्लिम लीक के स्थापना ने इस पर अपनी पक्की मोहर लगा दी। जब हिंदूस्तान का बटवारा हुआ और एक हिस्सा हिंदूस्तान का एक अंग तोड़ करके पाकिस्तान बना दिया गया उनके पीछे किन लोगों के हाथ रहे किन लोगों के उनके पीछे कॉंस्पेरिसीज रही उसको तो हिस्ट्री में सब लोग जानते हैं अपने देश देश में जितने इंटलेक्टरियल करीम थी मुस्लिम यूश कम्यूंठी की Sumya people migrate कर्के पक्स्था चली गई और इससे एक बहुत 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 बहुत買 गया हुए। देश के आजादी के 65 साल बात भी अलप सेंखेक मुस्लिम समाच को विकास या तरख्य की वो रफ्तार नहीं मिल पाई है जितने रफ्तार से दूसरी कौमें आगे बढ़ी हैं। अगर मुसल्मानों के राजनैतिक, आर्थिक और शेक्षनिक स्तर को हर सूबे में देखा जाए तो ये पता चलता है कि ज्यादातर मैदानों में मुसल्मान आजादी के बाद से पीछे और बहुत पीछे चला गया है। तो नहायती खराब माशी एतिबार से, सियासी एतिबार से, तालीमी एतिबार से, हर एतिबार से देखा जाए। तो ये समझ में आता है कि किसी भी मैदान में इस लाइक नहीं है कि उनको कहा जाए कि मुसल्मान बहुत ही इत्मिनान और चैन और सकून की जिन्दगी गुजारते होंगे। नहीं आबादी के इतिबार से और अलाके के और शहर के इतिबार से देखा जाए। तो इसमें भी अफसोस होता है कि जो अब मुस्लिम अक्सरियती अलाके हैं जो अब मुस्लिम अक्सरियती शहर हैं वहां पे भी अलाके की और वहां के माहौल की तरकियात वहां पे नहीं है और लगता है कि ये बहुत ही जब कोई पसमानदा आओ बहुत ही बैकवर्ड अलाके से तो गुजरने पर तो मालूम होता है कि ये कोई मुस्लिम अलाका है जब ही तो इतना बैकवर्ड है एक दो जखम हो तो उसकी बात की जाए यूं कहें तो आजादी के बाद मुसल्मान योजना बद्ध तरीके से में इस्ट्रीम से दूर किया जाता रहा और आज उसकी इस्तिती दोयम दर्जे के नागरिकी हो गई है किसी कौम या समुदाई की तरकी या उसके पिछले पन या पतन की बड़ी बन्याद उसके तालीमी स्तर की होती है ताजा आंकडों के मताबिक देश में मुसल्मानों की आबादी शिक्षा के मैदान में सब से पीछे है पर साथ ही साथ सरकारी पदों या नौक्रियों में उनकी भागिदारी का ग्राप लगतार नीचे आता रहा है यही मुसल्मान था जो आजादी के पहले शिक्षा के शेतर में 40 पीसद था और यह आज के देट में आंकले गवाँ है इस बात के किकि सुबए में 1 फिसद और सोदी और 11 पीसद और सिक्षा के शेतर में है और लगभग लगभग यही हाल सभी शेतर में है तो ये तो बात सही ऐक्दब सावित हो चुकी है कि सिखशा के मैदान में पीछे होना मुसलिमानों के सिखशा बाकि सारे चित्रों में पीछे होने का कारण है यह क्यूँ हुआ और इसका हल क्या है इस पर ना ही बहस होती है نہ ही इस पर कोई अमल होता है और अक्सर मैं जूला करेता हूँ कि एक आख फुटी है तो बड़े हमदर्द हैं तो लोग कहते हैं तुम काने हो तुम काने हो फोली किसने बहस इस पे क्यों नहीं होती है। उनकी संग्या बहुत कम नजर आती है। केंदर तथा राज्य सरकारे मदर्सा शिक्षा को लगतार नजर अंदास करती आई है। अगर हम सर्म धर्म शंभाव की बात करते हैं, सारे धर्मों के लोगों को माननेता देते हैं, चीजें करते हैं और ये कहते हैं कि हम एक सेकुलर राज हैं। तो अगर हम अन इस्कूल सिस्टम को माननेता दे रहे हैं, इसाही मिसनरीज द्वारा इस्कूल चला रहे हैं उसको माननेता है, हिंदू मिसनरीज अपना इस्कूल चला रहे हैं उनको माननेता है, फिर मुस्लिम समुदाय द्वारा चलने वाले मदर्सों को माननेता क्यों न देने से मना करते हैं उस पर प्रसासन और सासन अपना हस्तचेव क्यों नहीं करती है। मदरसे में मुसलिम समुदाए के हजारों बच्चे तालीम हासिल करते हैं इस उमीद के साथ कि उन्हें अच्छे शिक्षा मिल सकेगी। लेकिन हकीकत ये है कि मदरसा शिक्षा प्रणाली की बेहतरी करना तो दूर इनकी भूमिका को लेकर सवाल उठाए जाते हैं और आज इन्हें आतंक बात के समस्या से जोड़ कर शक की नजरों से देखा जाने लगा है मसाइल हमार साथ ये हैं कि सबसे पहले तो ये है कि बगएर किसी सुबूत के किसी भी इदारे को खाँ हिंदू ये बहुत ही नीशी जहनित की बात है बहुत छूटी जहनित की बात हम तो हर रोज दूआ के बाद अपने वतन के तथकिरा करते हैं का हम यह हमारा वतन है इसके विकास में और इसकी तरक्ति में हमारा भी उतना हाख जितना और लोगों का हाख है हम किसी आतंकवाद की बिल्कुल हमायत नहीं करते हम उसकी हमायत नहीं करते आजादी के बाद देश के मुसल्मानों ने दो दशक की अपनी कड़ी मुशक्त और अपनी दस्तकारी के हुनर की बदौलत लगो कुटीर उद्ध्योग के क्षेतर में तरक्य हासिल करना शुरू किया था अलीगर का ताला उद्ध्योग मुसल्मानों दोरा विकसित एक अहम कुटीर उद्ध्योग रहा है जोके अंतर राष्ट्री इस तर पर मशूर था मुरादबाद के पीतर उत्पादों ने विदेशी बाजारों में अपनी अच्छी खासी साख बना ली थी इसी तरह भधोही का कालीन उद्ध्योग फरुखाबाद का कांच और चूडी उद्ध्योग और बनारस का साणी उद्ध्योग भारत की अर्थविवस्था का अहम हिस्सा बन चुके थे इस दौर में मुसल्मान तबका अपनी समरिधी के साथ साथ देश की अर्थ विवस्था में अहम भूमी का निभाने लगा था भारत के लोगों को मुसलिमों पर फक्र करना चाहिए क्योंकि भारत की अर्थ विवस्था का आधार मुसलिम समधाई के लोग है और भारत में जो दस्तकारी की परंपरा है इसे मुस्लिम लोगों ने इडियों से संजो कर रखा है और इसके माध्यम से देश की सेवा विलुग कर रहे हैं दस्तकारी के शेत्र में मुस्लिम लोग अपना योगदान दे रहे हैं हम समझते हैं कि मुस्लिम लोगों ने देश को जितना कुछ दिया जितने भी दस्तकारी के उद्योग हैं लगू कुटीर उद्योग हैं ताला उद्योग, पीतल उद्योग, कैची उद्योग और बनारसी साड़ी, कालीन उद्योग तमाम ऐसे एतिहासिक चीजें जो हमें मुस्लिम लोगों ने दिया लेकिन हमारे देश ने हम लोगों ने दूसरे समुदाय के लोगों ने उनको उतना कुछ हम लोग ने वापस नहीं किया जितनी अपनी कला अपनी चीजें उन लोग ने हम लोगों को दी वो चीजें हम लोग ने उनको एक नागरिक के हैसिये से जो हमारी सरकारों को देना चाह असी के दशक के बाद हिंदू सामपरदाइक ताकतों का राजनैतिक प्रभाव बढ़ने लगा था और सुन्योजित सामपरदाइक दंगों के दौरान खासकर उत्तर भारत के उन शहरों को निशाना बनाये गया जहां मुसल्मान तपका अपने कारोबार के बलबूते कुछ सम सिटिफ शहर राय यहां हमेशा लड़ाई धंगे जगले पसाद यह हुए क्योंकि यहां एक बहुत बड़ी तादाद मुसल्मानों की ताला बेवपार में आगे था बहुत आगे था आज उनकी कंडिशन यह बड़ी बड़ी फेक्टियां बिग गई लोहे के भाव में क्य बड़ी फु Boss किया गया कि वह आतबाव बर्बाद हो गए संगाल से पहले जो मुसल्मानों की इस मुल्क में पहला थे वू बहुत बेहतर थे हर मैदान में चैह वह तालीम का मैदान था यह मुलाजमतों का मैदान था चैह वह हिंदूस्तान की दिफार के फॉज का मैदान भाव अपनाया गया और मुसल्मानों को अपाच कर दिया गया हर मैदान में उनको तहस नहस कर दिया गया और यहां तक किया गया जहां मुसल्मानों ने टेक्निकल जवब अपने हाथों में लिए अलिगर के अंदर मुसल्मानों ने ताला बलाना शुरू किया तो अलिगर के करके मुसलमानों के ताले के फर्म को खत्ताबाबाद में मुसलमानों ने पीतल और अगर नागर समाज और मानाव अधिकार संगठनों के नजरिये से देखे तो सामपरदाइक दंगों का होना और भारत में आर्थिक उदारवाद या नव उपनिवेश्वाद की नीतियों को अपनाना महज इतिफाक नहीं बल्के एक सोची समझी साजिश का हिस्सा रहा है मुसल्मान लोग मतलब मुकुड बनाते हैं कृष्ण भगवान का राम चंद्र जी का सीता मैया का राधा जी का हमको नहीं पता उनको सब पता है खडाउ बनाते है उद्रया में फूल की मंदी करते हैं हमारा जो तानाबाना ओ है इस ताने बाने को अंग्रेजों ने तोड़ा था उपन वेसिद renewed ने तोड़ी खी और आज ना बाना तोड़ने की कोशिश चीज़्चित जाómo करता हैं पीटल किसोर साहब की उस बात से इतिफाक रखता हूँ कि यह हमको सोचना पड़ेगा कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो यह दंगे कराये जा रहे हैं इस मुल्क को कमजोर करने के लिए कुटी रुद्ध्यों को खतम करके हम कहीं बहुराश्टी कमपनियों के जो है मतलब एजेंडे को यह अधिक मुसल्मानों को भारी कीमत चुकानी पड़ी है एक तरफ तो सारे कारोबार तहस नहस हो गए दूसरी तरफ महीं कई हजार घर भी बरबाद हुए और हजारों मासूमों को अपनी जाने भी कमानी पड़ी लिए हिन्दी मुसीम तनगे में हम मेरे ज़माने मेठे तो हमरा हूरा मेरे मेरे करा घर जल गया था। माली हालत तो हमारी खराब होई लेकिन यह है कि जान बढ़ गई और मैं आज भी करता हूं कि जान है तो जान है पापा जी ने बाद में कहा था भागा जलना के बाद के लोग तूट जाते हैं घर बनाने में लोग तूट जाते हैं एक घर बनाने में तुम तरस नहीं खाते ब हमारे ये हो गया दंगायों ने हमारा घर जला दिया उसके बाद से हमारा सब बर्बाद हो गया सब बर्बाद हो गया जब से लेकर अब तक हम उसी परेशानी में चले हैं उसी परेशानी में मुब्तिला हैं आज तक निकलने के पाई अगर आप देखें तो दंगे हों आम दि खासतोर पर पूरे अगर गुजरात को हम छोड़ देते हैं या महारास्ट को छोड़ देते हैं उत्तर प्रदेश के संदर में अगर हम बात करते हैं तो आज तक उत्तर प्रदेश में घंगों में मरने वालों की संख्या जो 85-90% मुसल्मानों की रही है जबकि उनकी आबादी सामने आई है कि ये भेदभाव भारतिय समाज में संस्थागत रूप ले चुके हैं जिसमें नागरिक प्रशासन और पुलिस विभाग अहम रोल अदा करते हैं एक बहुत अच्छी किताब लिखी है जो पुलिस के अफ़सर है ना राएं उन्होंने पुलिस एकादमी हैद्राबाद के फेलोसीप पर पर दंगों में भारतिये पुलिस की भूमिका कैसी इसलेी होती है इस पर काम किया और उन्होंने आंक्रों से साबत किया है कि हिंदु दंगाईों के साथस énormément को पुलिस के दंगाईों का भी सामना करना पढ़ता है पुलिस आएम तोर पर मुसल्मानों को ही दंगाई माझन के हमला करती है अन्यता बारबार कुछ खास विचारधारा के लोग कहते हैं कि दंगे मुसल्मान शुरू करते हैं, फैट यह है, दंगों में मुसल्मान ही ज्यादा मारे जाते हैं, क्या मुसल्मान इतने बेवकूफ हैं कि वो ऐसा दंगा शुटू करेंगे जिसमें उन्हीं की जान जानीता कि इस पर विश्वास करने लायक नहीं है यह दूस्परचार है मुसल्मानों की हालत भारत में बहुत खराब है अगर हम पुले भारत वर्ष में अगर पुलिस का रोल देखें तो जहां तक मुसल्मानों की बात है तो पुलिस हमेशा उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन कर दिये च ही दो तुम लोग ऐसे ही ही करते हो उस प्रजेक्त में काम करते हैं पहली बार मँदभ आप सघन तरीके सी क्या यह देखना और यह बात पता चली कि हम लोगो था कि दलितों के पुलिसिया अत्याचार काफी है और आदिवासियों के पुलिसिया अत्याचार काफी है कि हम लोगो को एक बड़ी असीप एक ट्रेंड दिखाई दिया कि जब हम मुसल्मानों के पुलिसिया अत्याचार के केस उठा रहे हैं तो उसमें दो बड़ी समस्याई दिखाई दिए एक तो यह दिखाई दिया कि जो पूरा रुख है इंस्ट्यूशन का जो पूरा रुख है पुलिस का जो पूरा रुख है मतलब जो है समुदाय का वो बहुत ही अलग है मुसल्मानों के पुलिशिया अत्याचार के सवाल कुने के तो ये बात आए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो 9-11 का घटना घटी और 9-11 के बाद मुसल्मानों के बारे में जो एक सोच पुरी दुनिया में बनाने की कोशिस की गई अमरीका में 9-11 की घटना के बाद से भारत में भी आतंकवात से निपटने के लिए कई सख्त सुरक्षा कानून बनाए गए इन में पोटा और UAPA जैसे कानून बुख्य रूप से विवादों के घेरे में रहे है मुसल्मान तपके के लोगों का मानना है कि पोटा के अलावा इस से पहले लागु टाड़ा कानून के तहट हजारों निर्दोश मुसल्मान नौजवानों को आतंकवात के नाम पर निशाना बनाया जाता रहा है हभी भाल से एक बेगुना बच्चा उठाया उसके नाखून तोड़ दिये गए उसके सर के पूरे बाल तोड़ दिये गए एक एक अजो एक एक हड़ी तोड़ दिये गई और दस साल के बाद ये पता चलता है कि साहब ये तो बेगुना था इस पर कोई चार्जिद नहीं तो इसका खामियाजा कौन देगा जवान जवान लड़कों को उठा के आतंगवादियों में बंद किया जाता है और उसके बाद दस साल के बाद कहा जाता है कि साहब आप वह गुना है ये कानून कहा है वो दस साल उसके सुनेरे जो वो डिम भी बन सकता था कलेक्टर भी बन सकता था एसपी भी बन सकता था उसको आपने उठा के आतंगवादी करार दे दिया उसकी बहन, बेटी और उसके रिष्टेदार सब ये ही कहला रहे हैं कि साहब ये आतंगवादी गद्विदियों का खानदान है इस खानदान से रिष्टा दोलने के लिए लोग तयार नहीं होते कानून के जानकारों का मानना है कि गिरफदारियों के डर से आज मुसल्मान तपका देशत के साई में जीने के लिए मजबूर है इस तरह की घटनाएं देश की नियाए वैवस्था पर भी सवालिय निशान लगाती है मुसल्म समाज के अंदर वो चुनोती है जस्टिस की फियर साइकोसिस की इन सेक्योरिटी की फिलिंग अभी हमने देखा कि कितने लोग आंधरा परदेश के अंदर वो ब्लास्ट केस के अंदर कितने बेगुना लड़के फसे उनको फाल्सली इंप्लिकेट आनन फानन में कर दिया गया और बाद में ये पता चला कि ये लोग इनोसेंट थे इन से कोई मतलब नहीं था जरूरत इस बात की है कि दंगों के दौरान या किसी भी अपरी घटनाएं होती है या कहीं कोई घटना कारित होती है तो फ्री फेर इन्वेस्टिगेशन एंड फ्री एंड फेर अरेस्ट होना ये जरूरी है आनन फानन में बेगुना लोगों को अगर गिरफतार कर लिया जाता है और अगर कारगुजारी देखाने के लिए लोगों को इनोसेंट लोगों को गिरफतार किया जाता है और ये देखा दिया जाता है कि साब ये इस में मुलविस है इस घटना में मुलविस है तो इससे हमारी जो नियाए ब्योस्ता है जो जस्टिस सिस्टम है इस पे जनता का विश्वाश डगमकाता है तो इस तरह का भी परचलन अब बंध होना चाहिए क्योंकि अब भारत के अंदर जो डिमुक्रेसी है ये अब काफी हद तक एक तरह से अब परिपक को और मैचूर् तोपी और दाड़ी इस देश में मुसल्मानों की धार्मिक पहचान का अहम हिस्सा है लेकिन आजकल ये पहचान मुसल्मानों की परेशानी और मुसीबत का सबब बन गई है दाड़ी दिखारें डर की वज़े से कि अगर दाड़ी दखा करेंगे हम तोपी लगाते सफर करेंगे तो कोई भी हस्सा हुआ तो सबसे पहले हमें बने कर दिया जाए है कि साब यह आतंगवादी है लोग बाग भार सफर करने में औरतें सफर करने में डर रही है कि अगर हम बुर्खा ओड़के सफर करेंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारे साथ में कोई ऐसा हसा हो कि यहां से हमें बंद कर दिया जाए आज की दिन छुपतिने के बाद कोई मुसल्मा जाये वो कितने ही पक्का दोस्तों क्योंकि ऐसी चबी और ऐसी पिक्चर बैठा दी उनके जहनों में और हर मुसल्मान उनको आतंगवादी नदर आने लगा जब कि मुसल्मान से बहतर कोई एक कौम ऐसी नहीं है जो मुसल्मान से बहतर साफ चुत्रा जिसका इसलाम हो जिसका दीन हो साफ चुत्रा चलने वाला हो जानकारों के मताबिक धारमित पहचान या वेश भूशा के आधार पर किसी समुदाय या कौम को आतंकबादी कहकर निशाना बनाना उसी सोची समझी साज़िश का नतीजा है जो गुलामी के दौरान आजादी की लड़ाई के खिलाफ अंग्रेजी हुकूमत ने रची थी और वो इतिहास आज फिर दोहराय जा रहा है 1857 की गदर में इन्ही की शकल के लोगों को अंग्रेजों ने आतंकबादी कहा था इनको अंग्रेज आतंकबादी कहता था और हिंदुस्तानी इनको मुझाहिद आजादी कहता था हिंदेश की सतंता सेनानी कहता था इसी शकल के लोगों को इसलिए कि एक इत्तफाक था कि मुल्क की आजादी के लिए लड़ाई मुसल्मानों की तरफ से जो लड़ी गई उसमें उनकी अगवाई इसी तपके ने की थी उल्मा ने इस शकल को ये दाड़ी और ये टोपी और ये इस शकल को ही उसने आतंकवाद का परियाए बना दिया था अंग्रेजों ने आजादी के बाद समय समय पर भारस सरकार ने मुसल्मानों के आर्थिक, सामाजिक और तालीमी हालात को जानने के लिए कई कमेटियां और आयोगों का गठन किया गोपाल सिंग कमेटी, रंगनाथ मिश्रा कमिशन, राजेंद्र सच्चर कमेटी इन सभी ने मुसल्मानों को रोजगार के समान अपसर, आरक्षन और शिक्षा के क्षेत्र में सुविधाय मोहिया कराने की सिफारिशन की है भारत के प्रधार मंतरी के 15 सूत्रे कारिकरम में मुसल्मानों के हालात को सुधारने के लिए कई योजनाय सुझाई गई है इन सब के बावजूद ये तमाम कोशिशें मुसल्मानों के हालात सुधारने में अब तक नाकाफी साबित हुई है वो इनी लागूंजी कर पा रही है। अब आप लेधे कि उन्होंने कहा कि मुस्लिम बहूर इलाकों के अंदर आजिए से अच्छे स्कूल होने चाहिए मुस्लिम बहूर इलाकों के अदर अच्छे बेंक फैसिलिटी होनी चाहिएizo complot सारी चीजे ऐसी है इसमें मैं बहुत कुछ मानता हूँ अगर हम लोग दोशी है तो हमारी सरकारे भी दोशी है आज भी उनके इस गुजारिशाद को और उनकी बातों को माना नहीं गया असचे कमिटी में जो पेशकश और सिफारिशाद की गई हैं उनके ओपर अमल नहीं किय और इस pseudo ता है उनके जो बरसरे हो कोमत लोग हैं बरसरे एक्तिदार लोग हैं उनकी बात चीट उनके तोर तरीके उनके रहन सहन उनकी तरजश ए होकूमत से ऐसा महसूस होता है कि गोया वो किसी तरीके से इस बात कि उसमें कि किसी तरह पांच साल का जमाना गुजर जाए और हम कुछ ना करें और फिर हम यह कह सकें कि हम क्या करें हमने फोशिश किया लेकिन नहीं कर पाए और फिर बाद में माज़रत करने की हम से नहीं हो सकेगा मुसलिम समाच के जागरूक वर्ग का मानना है कि आज हिंदुस्तान में मुसल्मानों की तरक्य ना होने के पीछे एक बड़ा कारण है लीडर्शिप कर ना होना आज सियासत के मैदान में जो भी मुसल्मानों की नुमाइंदगी करते हैं वो समुदाई के प्रती अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाते हैं पहले हमारे पास कायद हुआ करते थे रहनुमा हुआ करते थे आज हमारे पास नेता हैं नेता और कायद में फर्क ये है कि वो अपना अपनी पार्टी का हित अगर आले आ रहा है तो वो अपनी कौम का सौधा भी कर लेगा, ये बड़ा कड़वा सच है, कि लीडर्शिप नाम की या कयादत नाम की चीज अब नहीं है मुसल्मानों के पास आजादी के बाद से, नेता बहुत है, सारी पार्टियों ने अपने को सेकुलर साबित करने के लिए एक कोटा जरू कि देखिए साब हमने इतने टिकट बाटे तो दूसरा बढ़ के बोलता है, दूसरी पार्टी कि नहीं साब, हम तो उनसे ज्यादा सेकुलर हैं, इसलिए कि हमने उनसे ज्यादा टिकट बाटे, लेकिन आजादी के बाद से, कोई एक कारनामा, किसी एक मुसलिम लीडर का, च ज्यासत एक ऐसा खेल है, जो हमेशे अपना फाइदा देखता है, वो लोग जो चुन कर जाते हैं अमाम के जरिये से, वो भी जब ताकत आते हैं, तो ताकत अपनी इस्तेमाल करते हैं, उसी अमाम के खिलाफ, और अक्सर अपने फाइदे के लिए, लोगों को आपस में लड करने वाले इन हाथों को, हुकुमतों ने बस वोट लेने तक ही सीमित किया हुआ है, मुसल्मानों के वोट चुनावी गणित पर असर तो डालते हैं, पर उनके वोटों से चुनकर आई सरकारे, मुसल्मानों के हालात पर कोई असर नहीं डालती है, चाहे वो किसी भी कोई भी पार्टी हो उसे हम मैं किसी को स्पेसिटिफाई ने कर नहीं चाहती है जिसको भी हमने दिया उसने मुस्टनमान से बहुत सारे वादे तो किये उनको उपर आगे लाने के लिए लेकिन जब इलेक्षन ओवर हुआ तो उस कंडियशन में हम लोगों क छोड़कर खेशे ले गए एक ये बहुत बड़ी कमी रही है ये बहुत बड़ी वज़ा रही है मुस्लिम के डाउन होने में आजादी के बाद पिछले 65 सालों में आवाजने तो बहुत उठी हैं बड़े-बड़े दावे भी किये जाते रहे हैं लेकिन सच्चाई की जमीन पर मुसल्मानों के आर्थिक और सामाजिक हालात सुधरने की बजाए बिगड़ते ही चले गए हैं बड़े उद्योगों या कारुबारों और नौकरियों में मुसल्मानों की तादाद में कोई इजाफ़ा नहीं हुआ है परमपरागत पेशों से जुला फन वक्त गुजरने के साथ साथ अब प्राचीन काल की दास्तान बनता नजर आ रहा है कुल मिला कर देश का अलप संख्यक मुसल्मान आज भी वरीबी, निरक्षर्ता, बेरोजगारी, कुपोशों और बीमारियों से जुजने पर मजबूर है आज की परिप्रेक्ष में अगर हम देखें तो भारत में बहु संख्यक मुसल्मान गरीब है दोनों बसकी रोटी जुटाने के लिए मुश्किल है उसके पास और साथ ही साथ वो किसी आरक्षन का हकदार भी नहीं है अगर उसको आरक्षन देने की बात की जा रही है चार परसंट तो पिछणों को भी लग रहा है कि उनका हिस्सा काटा जा रहा है पिछणों में पहले से उनको आरक्षन होना चाहिए था यह सरकारे केवल ओट लेने का केल खेलती है उनकी स्थिती इस समय बहुत खराब है और मुसल्मानों की हालत में कोई परिवर्तन नहीं है मुसल्मान आम तोर पर सिस्टम के बाहर है उसके पारिवारी को जो धंदे थे वो समाप्त हो गए है बुनकरी खतम हो गई है कालीन की बिनाई लगभग खतम हो गई है और अब वो खेत मजदूर हो जाने के लिए शाद भी बस है या डिस्प्लेस्मेंट विस्तापन के सवस्ता के द्रिष्टी से भारत में सामप्रदाइक दंगों के कारण हिंदू और मुसल्मान समुदाय के बीच इन सानों के दोरान बढ़ती कटूता के बावजूद भी इस मुल्क के प्रगतिशील वर्गों ने इस सांधा संस्कृति को बचाय रखा है कभीच आपका जो संकेत है कभीच आपकी जो बानी है ये दोनों धर्मों की और संकेत है और दोनों धर्मों को फटकार के कहा कि भाईरे दो जगदिश कहां से आया को कोने बवराया अल्ला राम करीमा के सब हरी हजरत नाम धराया गहना एक कनकते गहना यामे भावन दूजा कहन सोनन को दोईखर थापे एक निवाज एक पूया संगीद जो है हमारे पास जो आया वो भी मुसल्मान के ही द्वारा आया हम उनका सम्मान करते हैं और यह कहते हैं कि यह सरोज जो है उन्हीं का है इसी कड़ी में European Union, मानव अधिकार जन निगरानी समीते तथा Human Rights Law Network सन्युक्त रूप से अपने खास कारिकरम के तहद सामप्रदाइक सोहर्थ को बढ़ाने के लिए हिंदू-मुसलिम इलाकों में रोजा इफ्तार, फोकस गुरूप डिसकशन तथा सामप्रदाइक सत्भावना बढ़ाने के लिए परिपेक्ष निर्मान कारेशालाओं का आयोजन करती रही है इन संस्थाओं ने मुसल्मानों के मानव अधिकारों की रक्षा के लिए पिसले धाई सालों से लगतार मुसलिम पीडितों के व्यक्तिगत मामलों को उठा कर उन्हें सामुहिक मुद्दे के रूप में सामने लाने का काम किया है ये मामले विभिन मानव अधिकार संगठनों, आयोगों, शासन वर प्रशासन के समक्ष पहचान और समधान के लिए भीजे जाते रहे हैं पहले मुसल्मान पीडितों के केस विभिन आयोगों और प्रशासन के पास नहीं पहुँच पाते थे लेकिन संगठन के प्रयासों के फला सरूप इस तरह के केस अब पहुचने लगे है और उन्हें इन सरकारी संस्थाओं द्वारा गंभीरता से लेते हुए पीडितों को राहत और मौवजे के लिए कार्रिवाही की जाने लगी है इसके साथ ही ये संगठन लगतार दोनों संप्रदायों के संगर्शों की पहचान कर उनके सकारात्मक समधान के लिए प्रयास कर रहे है मुस्लिम लीग के स्थापना ने इस पर अपने पक्की महर लगा दी जब हिंदुस्तान का बटवारा हुआ और एक हिस्सा हिंदुस्तान का एक अंग तोड़ करके पाकिस्तान बना दिया गया उनके पीछे किन लोगों के हाथ रहे किन लोगों के उनके पीछे कॉंस्पेरिसीज रही उसको तो हिस्ट्री में सब लोग जानते हैं अपने देश में जितने इंटलेक्शिरल करीम थी मुस्लिम कम्यूनिटी की वो माइगरेट करके पाकिस्तान चली गई और इसे एक बहुत बड़ा खला पैदा हो गया एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो गया देश की आजादी की 55 साल बाद भी अलब सेंखेक मुस्लिम समाज को विकास या तरकी की वो रफ़तार नहीं मिल पाई है जितने रफ़तार से दूसरी कौमें आगे बढ़ी है आजादी के बाद का वो दौर जब कई तरह के कॉम्प्लेक्स से गिरा हुआ था मुसल्मान एलीट यहां से माइग्रेट करके पाकिस्तान जा चुका था जो यहां बचा था वो दबा कुछला सहमा हुआ तब का था वो काश्तकार था वो दस्तकार था वो मजदूर था और दो तरह के complexes से गिरा हुआ था, एक guilty complex था कि उसको partition का जिम्मेदार बताया गया था और दूसरा inferiority complex था, fear psychosis थी, दंगे हुए थे, वो डरा सहमा और एक अपराद बोध से ग्रसित तबका यहां बचा था अगर मुसल्मानों के राजनैतिक, आर्थिक और शेक्षनिक स्तर को हर सूबे में देखा जाए, तो यह पता चलता है कि ज्यादातर मैदानों में मुसल्मानों यह तस्वीरे हैं, आजाद हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलिम समाच की, जो आबादी के एदबार से, मुल्क का सबसे बड़ा अलप सेंखेक समुदाय है सांजी संस्कृति वाले इस देश में, मुसल्मानों की अपनी खास एतिहासिक और संस्कृतिक विरासत रही है आजादी की लड़ाई के दोरान, नजाने कितने मुसल्मान नौजवानों ने अपनी जान की खुर्बानिय दी, और कितने आली मैसे हुए हैं, जिने फासी पर चड़ा दिया गया 1857 में आजादी की पहली कुरान्ती के बाद, बहादुर्शा जफर की अगवाई में, ब्रेटिश उपनिवेश्वात के पहले विरोध ने अंग्रेजी हुकूमत की जणे हिला दी थी, इतिहास के पन्ने इस बात के गवाह है मुसल्मान भारत में 1857 से लेकर गी, जो रास्तिय संग्राम है, उनमें मुसल्मानों की बड़ी भूमी क्या है दिल्ली का बाश्शा होने के नाते सिपाहियों ने विद्रोह के बाद जिसे, जिसके पास कुछ नहीं था, पालम पर भी उसका रिकार नहीं था, जिसे प्रतीक रूप में चुना, विद्रोह के सिंबल के रूप में चुना, वो दिल्ली का मुगल बाश्शा बहादुर शा बाधोसान इस पुर्कु ने पूरे भारत प प राज इसलिए रास्त्री ये एकता को सुनिश्चित करने के लिए सिपाहियों ने उसे अपना नेता बनने के लिए लगबग मजबुर किया। सन 1947 में हिंदुस्तान को आजादी तो मिली पर इसके लिए एक भारी प्रीमत चुकानी पड़ी और चंद लोगों के फायदे के लिए इस मुल्क के दो टुकले कर दिये गए इसकी बुनियाद सन 1925 में राष्टि सोयम सेवक संग तथा हिंदु विचारधारा के मुखिया वीर सावरकर ने रखी थी और उसके बाद